Hello friends, this is Mr. Siddhar Jaiswal from National Vidya Foundation. जैसे कि आपको मालूम है, चुम्लू का वीडियो आया था इसके पहले कि Delhi High Court का ओर्डर आ गया है कि everybody, whether you have update for NET or you have not update for NET, आप इस साल अबरोड जा सकते हैं MBBS का admission पाने के लिए. लेकिन इसका मतलब यहीं है कि you should go abroad blindly, because we have seen in the past that MCIE में बहुत सारे बच्चे वो आपस आने के बाद screening test पास नहीं होते हैं, इसका reason यह है कि बहुत सारे बच्चे जो abroad जाते हैं वो ठीक से पढ़ा ही नहीं करते हैं, and after coming back they blame everybody like college खराब है, country खराब है, ये खराब है वो खराब ह themselves, हम लोग का experience में ये देखा गया है कि बहुत सारे बच्चे जो abroad जाते हैं वो ठीक से जाके पढ़ा ही नहीं करते हैं, in my opinion, only those students should go abroad, जो बाहर जाके daily, daily for the full duration of the course, whether the course का जो भी duration है, 5 years, 6 years, वो लोग को 10 hours daily पढ़ा ही करना पढ़ेगा, अगर आपको लगता है कि मैं 10 hours पढ जाता नहीं होगा, और ये exemption जो मिला है, only इस साल के लिए मिला है, अगले साल से निट कंपल सरी रहेगा, so अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, so I kindly request you to like, share and subscribe to our channel, और अगर आप चाहते कि आपको वीडियो जो भी new वीडियो बने आपको मिलते रहें, तो यहापर बेला आइकन है, उसको भी प्रस कर दीजे, thank you